अ देदाश नाश्री के तरफ चाब सबीको श्वागतम आज हमारा जब गौबा प्लांट है मादर प्लांट है जिसमें से कलम हता है यह दीखिए हमारा पुड़ा गौबा मादर प्लांट है इसमें से FRET Qur आया है जो फ्रूट मैस्वीट होके गीरभी गया है देख सकते अब तो कितना फूट आया है यह जो भैटिस आपका थाइवन पिंग गवाबा का भैटिस है यह थाइवन पिंग गवाबा इसके फूट देखिए साइच क्या होता है यह देखिए फूट का साइच हो आए इस फूट आया है सब जढ़के देखिए जो निचे गिडगा है फूट पकने के बाद नीचे गिडगा यह कलर देखिए इसका पकने के बाद नीचे गिल गाया है तो अब पुरा पिंग कलर अनंदर से मैं काटिंग करता हूँ काटिंग करके आपको दिखा दाऊ कैसे है कलार यह दिखिए इसे कलार देखिए यह थोड़ा डेमेज हो गाया है थोड़ा कि इदने बर्षत के अंदर ना डेमेज हो गाया अंदर से पूरा तरह से एकदम खराब भूत नरब हो चुगा है ना इसले कलार इसका देखिए पूरा अंदर से पींग कलार का है यह अभी काटके दिखाथा ओं एदो जो बहुत देखिए थाईबन पींग मेज़ा द сх multimedia जो अंदर सेいる पूरी तरीके से पींग कलर गहें देखिए इसका बीज देखिए कितना सा ज्यादा बीज भी नहीं है इसका बीज ज्यादा भी नहीं है इसका थोड़ा सा राउंड सा इधर से राउंड सा है बीज इसका इसका जो गोदाई है यह सबसे ज्यादा है एक थाइवन पिंग गौबा का प्लांट है दिखिए कि दना साथ फूड लगा है इससा फूड लगा है हरे फूड देखिए देखिए पक्सी ने खा लिया है यह हमारे फूड के लिए ज्यादा यूज नहीं होता है इसको कलम किया जाता है इसलिए इसका फूड को पर ज्यादा धियान नहीं देते हैं इसका फूड भी बहुत टेस्टी है बहुत मेटा है जा पूट जो है बहुत मेटा है इसका खाने के लिए एक दह में साइज से देखिए यहारा कलम क्या जाता है इसलिए थोड़ा सॉट साइज में हुआ है नहीं तो और भी साइज बढ़ा होता है और भी बिण साइज का है यह दिखिया यह वाला फूट ज़ी अभी मियाचूएट हुआ है देखिया फुट का साइज तो फक्त से ज्यादा है बहुत मिठा है छोडने का दिल नहीं करते है हैं खाने के लिए बहुत स्वाधिश्ट है थाईवान पिंक गुवावा फ्रूट भी देख लिए आप लोगों ने कैसे फ्रूट होता है उसका फ्रूट पूरा स्टॉप मिल जाएगा आपको हमारा नाचरी में पूरा ये बगीचा लागा हुआ है प्लांट आपका कलम करने के लिए पूरा बगीचा लगा हुआ है सब मादार प्लांट है हमारा ये सब फ्रूट आया है देखिए छोटा है मैचूर नहीं हुआ है अब छोटा है फ्रूट अभी के लिए इतना है नमस्ते आपका कर दो हुआ है आपका कर दो को कर दोंग हुआ है आपका कर दो दो बगीचा मधा मुआ है